यह गाइज दिस प्रेम पांटे प्रेजेंटिंग फोर यू थर्ट पार्ड आफ दे चैप्टर सेकेंड तुनामी फ्रम क्लास एट एंसी आटी बोग हानी दियू तो लेट सी मैंने पहले दू पार्ट की वीडियो मैंने अप्लोड कर दिया है अगर आपनी वीडियो नहीं द और बेल आइकम को दबाना बिल्कुल ना भूलिये तो लेट स स्टार्ट द वीडियो लुक किया फुली एट द पिक्चर अफ द बोग एंद इस दॉग एंद ट्राइब दिस्क्राइब करने कि क्या है यह सर्कमिस्टांसिस क्या है मतलब सुनामी आई थी और बच्चे का सा करना है आप वर्ट्स यूज कर सकते हो यह कि इस हाओ यूज स्टार्ट काम सांत ब्लू सी निला समुद्र रूइन हर्ट्स टूटे फूटे मकान तो आप ऐसे करके केवल वर्ट्स और फ्रेजेस यूज करके पूरे पिक्चर को डिस्क्राइब करना है बिफोर द जाइंट वेप स्लांब इंटो दो कोस्ट इन इंडिया और सिलंका वाइल और डॉमेस्टिक अनिमल्स सीम्ड तो नो वर्ट असे बाउट तो हैपन वह जो लेखक है वो बताता है कि बिफोर द जाइंट वेप स्लांड स्लांड मिस होता है कि टक्राना हिक पटकना जिसे बोलते हैं त जो जंगली जानवर थे जो पालतू जानवर थे सीम्ड टू नो उन्हें पता चल गया था वाट वस अबाउट तो हैपन कि क्या होने वाला है और वह उन्हें जब पता चल गया तो वह किसी महफूज जगा पे जाके महफूज जगा पे वह चले गए एकोर्डिंग टू और वह क्या कर रहे थे दौड पड़े थे किसकी तरफ थोड़ा उचे जगह की तरफ जहां पे सुनामी ना पहुच पाए डॉक्स रिफ्यूस टू आउट डॉर्स जो डॉक्स से कुत्ते थे वह बाहर जाने से कत्राते थे वह बाहर जाना नहीं चाहते थे फ्लैमिंगोस यह जो अंदे रजट इने की जगती जग जहां जो नीचे था जो अंदे दे झती थे वह बहु जाने से भी कत्राणे लगी थी and Jew animals rushed into their shelters and could not be enticed to come back out और Jew animals जो जू के animals तो जो चिडिया घर के जितने जानवर थे वो अपनी shelters में छुप गये थे and could not be enticed और उनका मन नहीं करता था to come back out कि वो बाहर आजाएं वापस many people enticed means होता है ललचना बाहरान ऐसे आप बोल सकते हो कि मन ना करना many people believe that animals possesses a sixth sense जादा तर लोग यह बिस्वाच करते हैं कि जानवरों के पास एक sixth sense होती है जो उन्हें किसी विवदा आने से पहले उन्हें पता चल जाता है know when the earth is going to shake जिसे उन्हें पता चल जाता है कि धरती कब हिलने वाली है some experts believe that animals more acute hearing helps them to hear or feel the earth's vibration some experts कुछ जानकार मानते हैं believe करते हैं कि जो animals होते हैं उनकी जो acute hearing होती है उनकी जो सुनने की तिवर सक्ती होती है वो उन्हें help करती है hear, सुनने में, feel करने में, महसूस करने में earth जो vibrate जैसे earth को एक आने वाला है तो उससे पहले वो vibration करती है तो वो vibration उन्हें feel हो जाती है, वो सुन लेते हैं तो उन्हें विबदा का पता पहले ही चल जाता है they can sense an approaching disaster, उन्हें sense हो जाता है, उन्हें पता चल जाता है कि कौन सी विबदा आने वाली है, long before humans realize बहुत पहले, बहुत पहले, इंसानों से बहुत पहले उन्हें पता चल जाता है कि क्या होने वाला है, we cannot be sure whether animals have a sixth sense or not हमें पूरी तरीके से पता नहीं है, कि animal जानोरों के पास six sense होती है कि नहीं होती, but the fact, लेकिन सच्चाई is that, सच्चाई यह है कि that the giant waves that rolled through the Indian Ocean, killed more than 1,50,000 people in a dozen countries जो जानोर होते हैं, यह तो पता नहीं है कि उनके पास six sense होते हैं कि नहीं लेकिन, but the fact, लेकिन सच्चा यह है, कि जो वो जानलेवा, जानलेवा जो लहरें थी सुनामी की, जो Indian Ocean में आई थी, हिंद महासागर में आई थी, उससे देड़ लाख लोगों की जान, दरजनों देशों से देड़ लाख लोगों की जान गई, but not many animals have been reported dead, लेकिन, रिपोर्ट के अनुसार, बहुत जादा जानवर इस सुनामी में नहीं मारे गए, Along India's, कडलर कोस्ट, कडलर कोस्ट एक किनारे का नाम है, तो इंडिया का जो कडलर कोस्ट था, वेर थाउजन्ड साफ पीपल पेरिज्ड, जहांपे हजारों लोग, पेरिज्ड मतलब होता है, मर गए, मौत के घाट उतर गए, Buffaloes, Goats and Dogs were found unharmed, जहांपे बहुत लोग मर गए, लेकिन फिर भी Buffaloes जो भैसें थी, Goats थी, जो बकरियां थी, कुत्ते थे, वो अब भी बिना नुकसान के थे, उनको जान का नुकसान बहुत जादा उन्हें नहीं हुआ था, याला नेशनल पार्क इन सिलंका is home to a variety of animals, including elephants, जो याला नेशनल पार्क है, जो सिलंका में है, वो बहुत से, बहुत है वेराइटी के, बहुत से प्रकार के जानवरों का एक घर माना जाता है, जैसे कि वहाँ पे हाथी पाय जाते हैं, लियोपाड्स पाय जाते हैं, और उस याला नेशनल पार्क के अंदर, पटांगला बीच, एक समुद्र का बीच है, याला नेशनल पार्क के अंदर ही, वहाँ से 60 यात्री मारे गए, बह गए लहर में, but no animals, carcasses, लेकिन कोई भी जानवर वहाँ पे, carcasses मिन सोता है, कोई भी कंकाल तंत्र वहाँ पे जानवरों क वहाँ पे मृत्यू की कोई खबर नहीं थी, about an hour before the tsunami hit, people at याला नेशनल पार्क had observed, three elephants running away from the पटांगला बीच, तीन घंटे पहले, tsunami आने के तीन घंटे पहले, people at याला नेशनल पार्क, जो लोग थी याला नेशनल पार्क में, had observed, उन्होंने पाया, three elephants running away from the पटांगला से अपने site की तरफ भाग के दौड के जा रहे थे, ये सिलंकन gentleman who leaps on the coast near Gally said his two dogs would not go for their daily run on the beach, एक सिलंका के एक gentleman थे, एक व्यक्ति था, जो कि कहां रहते थे, गल्ला कोष्ट पे रहते थे, गल्ले कोष्ट हिंद्र महासागर के बगल का एक कोष्ट है, किनारा हिंद महासाग करका उन्होंने बताया कि उनके जो दो कुत्ते हैं वो उस दिन जिस दिन सुनामी हिट करने वाली थी उस दिन वो जो रोज बाहर जाते थे टहलने के लिए वो उस दिन बाहर वहां पे समुद्र के किनारे नहीं गए उनका कमानना उनका कहना था कि they are usually excited वो जो डॉक्ते थे व most probably saved his life और इसलिए उनकी जान भी बट गई तो होप आपको यह वीडियो पसंद आ होगा नेक्स पार्ट हमारा देखना बिल्कुल ना भूलिए नेक्स पार्ट में हम लेके आएंगे सारी question answer इस chapter के तो जुड़े रही है हमारे साथ और educational high channel को subscribe कर दिजे थांक्यू जाहिंद झाल नेक्स पार्ट